बाबरी केस में थोड़ी देर में फैसला आने बाला है। राम जी गुपता, उम्परकाश पांडे, पवन पांडे और अग्रवाल बंधु भी कोर्ट रूम में मौझूद हैं और हमारे सारे समभादाता भी इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। पवन एक बाबर फिर से टक्टकी लगा कर इस वक्त देश का हर शक्स इस बात के इंतजार कर रहा है। इस भूमी पर राम मंदिर का भूमी पूजन भी हो चुका है। आज वहाँ पर बाबरी मज़ित का विद्वन्स करने बालों पर कोट क्या सैसला सुनाएगी। कितनी देर में सैसला आएगा। आरोपी कोट रूम में मौजूद हैं वैसे ही जद साहब कोट में आएगे और उसके बाद आगे की कारवाई शुरू होगी वो अपना वर्डिक्ट लिखवाना शुरू करेंगे। लेकिन फिलहाल अभी ये कहा जा सकता है कि सभी पहुँच चुके हैं अटेंडेंस ली जा बात करें तो दो दिन पहले बीजेपी का राश्य दक जेपी नडड़ा को जो उन्होंने चिट्टी लिखी थी उसमें ये कहा था कि वो वेद मानती हैं कानून को अदालत को मंदिर मानती हैं और जजज को भगवान मानती हैं और ऐसी स्थिति में अदालत का जो फैसला होग वो भगवान का आश्यवात समझके वो उसे ग्रहन करेंगी साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि अदालत का फैसला चाहे जो भी हो लेकिन अगर जमानत की जरुत नहीं पड़ी तो मैं जमानत नहीं लोंगी क्योंकि मेरे लिए बहुत गरव का विसा है कि राम मंदिर के अंद होगाहा है ब्रेक के मारे मजबूरी है और ब्रेक के बाद जब हम लौटेंगे क्योंकि बड़ी खबर यहीं है कि इस वक्त सभी आर्योपीयोँ की जड़ALKरूम बे टिंडेंस ली जा रही है और जैसे टिंडेंस पूरी हो जाती है जज़ को फूजित किया जाएगा और फि एक छोटे से ब्रेक के बाद हो रहें फॉरण हसल।